Hello everyone, welcome to Priyanka Net Classes. मेरा नाम है PriyankaNathani एंड बेसिकली आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे मैंने NET एंड JRF अपने पहले ही अटेम्प्ट में क्रैक किया है commerce सब्जेक्ट से 99.55 PERCENTILE के साथ। सो बेसिकली आज के इस वीडियो का पर्पस क्या है, आप में से कई सारे स्टूडेंट्स ने मुझे रिक्वेस्ट किया था कि आप अपनी जर्नी बताइए, आपने कैसे NET एंड JRF पहले ही अटेम्प्ट में क्रैक किया था, आप हमें वो बताइए ताकि हम भी क्या कर सकें, हम भी उन चीज़ों का बेनिफिट ले सकें जो आपने की थी एंड उसके अकॉर्डिंग हम क्या कर सकते हैं, अपना NET एंड JRF क्रैक कर सकते हैं। सो, मेरे इस पूरे वीडियो का यही मोटिव रहेगा कि मैं आपको क्या कर सकूं, उस जर्नी को बता सकूं, उस तरीके को बता सकूं जो मैंने यूज़ किया था अपने टाइम पे एंड उसी का रीज़न है कि मेरा NET और JRF दोनों भी एक साथ अपने पहले ही अटेम्प्ट में commerce सब्जेक्ट से, वो जिसमें सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स हैं, उससे क्रैक हुआ था, वो भी 99.55 PERCENTILE के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले पहले तो है NET एंड JRF के लिए कुछ चार धाम है। जैसे हिंदू रिलीजन में बोला जाता है कि आप क्या करें, आप अगर आपको ह्यूमन लाइफ मिली या तो आपको क्या करना चाहिए, एक बार तो अपने लाइफ में चारों धामों को विजिट करके आना ही चाहिए। वैसे ही अगर मैं बोलती हूँ, अगर आपको NET एंड JRF चाहिए, आप में से जिसको NET चाहिए, आप में से जिसी को NET एंड JRF दोनों भी चाहिए, तो आपको क्या करना पड़ेगा, इन चारों धामों को, इन चारों चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ेगा, इन चारों चीज़ों को करना ही पड़ेगा, तो ही आपका NET एंड JRF का सपना क्रैक होगा, आपका सपना सच होगा। सबसे पहला पहला चार धाम में से सबसे पहला धाम ही क्या है, स्टडी सिलेबस। आपको क्या करना पड़ेगा, paper-1 एंड paper-2। paper-2 आपका जो भी है, commerce है, मैनेजमेंट है, हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, इकोनॉमिक्स है, जो भी है आपका paper-2, आपको उसका सिलेबस पढ़ना पड़ेगा। यानी paper-1 एंड paper-2 के सिलेबस को आपको अच्छे से कंप्लीट करना पड़ेगा। लेकिन मैंने अपने टाइम पे क्या किया था, 100% सिलेबस कंप्लीट नहीं किया था, मैंने ऑलमोस्ट 90% ऑफ द सिलेबस कंप्लीट किया था। 10% ऑफ द सिलेबस मैं क्या करके गई थी, छोड़ के गई थी। वो मैं क्यों छोड़ के गई थी, क्योंकि मुझे पता था ये कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो नहीं आते हैं एग्ज़ाम में, आज तक कभी पूछे नहीं गए हैं, यानी इतने इंपॉर्टेंट नहीं है एग्ज़ाम के लिए। तो ऐसे 10-20% ऑफ द टॉपिक्स आप छोड़ के जा सकते हैं जो आइदर आपने फाइंड आउट कर लिए हैं कि ये एग्ज़ाम में नहीं पूछे जाते। अब आप बोलेंगे आपने ये कैसे फाइंड आउट किया, तो वो भी मैं थोड़ी देर में बताती हूँ मैंने कैसे फाइंड आउट किया। पर टाइम बीइंग के लिए आप ये समझ लीजिए, आप वो 10-20% ऑफ द टॉपिक्स को क्यों छोड़ के जाएंगे, क्योंकि आप उनको फाइंड आउट कर लेते हैं या तो कि ये पूछे नहीं जाते, या तो हो सकता है आप में से किसी को कोई टॉपिक हार्ड लगता हो, तो आप क्या कर सकते हैं, आप उनको स्किप कर सकते हैं। लेकिन आप ध्यान दीजिएगा, जो भी टॉपिक आपको हार्ड भी लगता है अगर, तो ध्यान दीजिए वो एग्ज़ाम में अगर बार-बार पूछा जाता है तो मेरी टिप और मेरी सजेशन तो आपके लिए यही रहेगी कि उस टॉपिक को बिल्कुल भी नहीं छोड़ के जाइए।
इसलिए सबसे पहला पहला दाम ही क्या है आपके लिए कि आपको सिलेबस अच्छे से कवर करना है। आप टारगेट रखिए कि आपकी सिक्स मंथ्स की जर्नी है, छः महीने आपको लगेंगे ही प्रिपरेशन करने के लिए। तो इस सिक्स मंथ्स की जर्नी में आप क्या कीजिए, स्टार्टिंग के थ्री मंथ्स का टारगेट कर लीजिए कि मुझे क्या करना है, seventy to eighty percent syllabus अपना कंप्लीट करना है। और अगर आप में से कोई न्यू है, आपको जानना है सिलेबस क्या है, उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या हैं, ऐसे कौन से टॉपिक्स हैं जो बार बार पूछे जाते हैं, क्योंकि मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बोला कि मैंने टेन ट्वेंटी परसेंट सिलेबस छोड़ के गई थी। तो वो कैसे छोड़ के गई थी, क्योंकि मुझे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रिपीटेडली आज टॉपिक समझ में आ गए थे। तो अगर आप में से किसी को सिलेबस पता करना है paper-1 एंड paper-2 का और रिपीटेडली आज टॉपिक्स जानने हैं, तो आप क्या कर सकते हो, मेरे ही इस यूट्यूब चैनल पे Priyanka Net Classes पे आपको क्या मिलेंगी, एक प्लेलिस्ट मिलेगी Basics of NET exam. उसमें मैंने आपको NET एग्ज़ाम क्या होता है, NET JRF क्या होता है, उसकी एलिजिबिलिटी क्या है, वो सब बताया है। Then मैंने दो और वीडियोस डाले हैं उसके साथ, जिसमें एक वीडियो में मैंने आपके साथ paper-1 का पूरा सिलेबस और उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को डिस्कस किया। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्यों बोल रही हूँ मैं, क्योंकि वो बार बार पूछे गए हैं। साथ ही साथ मैंने सेम paper-2, क्योंकि मेरा paper-2 commerce था तो मैंने इसलिए commerce का भी आपके साथ सिलेबस डिस्कस किया है। साथ ही साथ उसके रिपीटेडली आस्क्ड टॉपिक्स यानी उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को भी डिस्कस किया है। सो आप में से किसी ने अगर उसको मिस किया है या आपको नहीं पता है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, तो आप क्या कर सकते हैं, पहला काम यही कीजिए कि आप अच्छे से उन चीज़ों को देख लीजिए, उसके अकॉर्डिंग ही आपको क्या करना है, सिक्स मंथ्स में से स्टार्टिंग के थ्री मंथ्स अपने सिलेबस कंप्लीशन के लिए देने हैं। नेक्स्ट आपका दाम आ जाता है जो है रिवीजन। अब रिवीजन आपके ऊपर है, आप कैसे करते हैं, डेली करते हैं कि वीकली करते हैं। अब डेली और वीकली रिवीजन क्यों ज़रूरी है, because मैंने जैसे आपको पहले ही बोला कि सिक्स मंथ्स लगते हैं NET की प्रिपरेशन के लिए। आप NET एंड JRF का अगर टारगेट रख के बैठे हो तो आप कम से कम मान के चलिए कि आपको छः महीने तो मेहनत करनी ही पड़ेगी। अगर आपको सिक्स मंथ स्टडी करना है तो सिक्स मंथ स्टडी करने के लिए कहीं ना कहीं क्या होता है, आप कहीं ना कहीं क्या हो जाते हो आगे आगे जैसे, क्योंकि सिलेबस बहुत वास्ट होता है तो आप आगे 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 जैसे पढ़ते जाओगे आप पीछे का पूरा भूलते जाओगे, तो कहीं ना कहीं क्या नीडेड होता है, रिवीजन की नीड होती है। और वो रिवीजन आप कैसे कर सकते हो, आइदर आप डेली रिवीजन कीजिए या आप वीकली रिवीजन कीजिए, वो पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है। जैसे मेरे केस में मैंने क्या किया था, वीकली रिवीजन की थी। क्यों मैंने वीकली रिवीजन की थी, क्योंकि मैं ऑलरेडी टॉपर थी अपने कॉलेज में, हमेशा से मैं पढ़ाई में अच्छी रही हूँ, तो मुझे चीज़ें ईजिली समझ में भी आ जाती है और याद भी रह जाती है एक ही बार में समझ के। तो ऑटोमेटिकली क्या होता था, मुझे रिवीजन की इतनी नीड नहीं होती थी। लेकिन फिर भी मैं क्या करती थी, वीकली we, हर वीक में एक संडे को मैं साइड कर देती थी, जिसमें मैं क्या करती थी, रिवीजन और मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट करती थी। यानी मैं उस दिन कुछ नया नहीं पढ़ के मैं सिर्फ क्या करती थी, मैंने पूरे वीक में जो ऑलरेडी पढ़ा हुआ है उसको रिवाइज़ कर लेती थी। तो ऐसे करके क्या होगा, अगर आप में से कोई वीक है या आप में से कोई एवरेज स्टूडेंट है, आपको लगता है कि नहीं मैं भूल जाऊंगा, मैं नहीं कर पाऊँगा, तो आप क्या कर सकते हैं, आप डेली रिवीजन भी हर दिन में एक आधा एक घंटा साइड करके भी आप रिवीजन कर सकते हैं। बट आपको मेक श्योर करना है आइदर आप डेली कीजिए या वीकली कीजिए, डिपेंडिंग अपॉन आप कैसे हैं स्टडीज़ में, उसके बेस पे ही आप क्या कीजिए, अपनी रिवीजन को अच्छे से कंप्लीट कीजिए। आपका टारगेट होना चाहिए कि मैंने हर वीक जो स्टडी किया है मैं उसकी रिवीजन करूं। जैसे फर्स्ट वीक जब मैंने जैन फर्स्ट से ट्वेंटी जैन फर्स्ट ट्वेंटी ट्वेंटी में मैंने अपनी प्रिपरेशन शुरू की थी, तो मैंने फर्स्ट वीक जैसे ही ख़त्म हुआ था तो मैंने क्या किया था, फर्स्ट वीक जो पढ़ा था उसकी रिवीजन कर ली थी। फिर जैसे ही सेकेंड वीक ख़त्म हुआ तो मैंने क्या किया, first week plus second week में जो पढ़ा दोनों की भी रिवीजन ख़त्म कर दी। Then third week में मैंने क्या किया था, first week second week and third week तक जो भी पढ़ा था तीनों की रिवीजन ख़त्म कर ली। तो इससे क्या फ़ायदा हुआ, आप आगे आगे तो पढ़ते जा रहे हैं, लेकिन आप पीछे जो आप पढ़ चुके हैं ऑलरेडी आप उनको कभी भी भूलेंगे नहीं, उन टॉपिक्स को, उन कंसेप्ट्स को, उनमें से अगर कुछ स्टैटिक पोर्शन है तो आप उनको कभी भी भूलेंगे नहीं। नेक्स्ट आ जाता है चार धाम में आपका कि आपको क्या करने हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस क्यों सॉल्व करने हैं, क्योंकि ये वो क्वेश्चंस हैं जो ऑलरेडी NET एग्जाम में आए हुए हैं। सो मेरी आप सबको यही सजेशन रहेगी कि आप क्या कीजिए, पीछे से शुरू कीजिए। जैसे मैंने 2020 में एग्ज़ाम मुझे देना था तो मैंने क्या किया था, 2019, 2018 ऐसे पीछे गई थी मैं। पहले 2019 के क्वेश्चन सॉल्व किए थे, फिर 2018 के, ऐसे कर करके मैं पीछे चलती जा रही थी। तो आप भी क्या कर सकते हैं, क्योंकि अब आप 2021 में या जब भी आप एग्ज़ाम देने वाले हैं तो आप क्या करें, उससे पहले के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, यानी सपोज आप 2021 में एग्ज़ाम देने वाले हैं तो 2020 के पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, फिर 2019 के, 2018 के, ऐसे करके आप पीछे पीछे चले जाइए। ऑलमोस्ट आप टारगेट रखें कि 8 से 10 साल के पेपर्स आप क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। क्योंकि मैंने अपने टाइम पे 2019 से लेके 2010 तक के मैंने क्या किए थे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व किया था। अब ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करना क्यों ज़रूरी है, सबसे पहला रीज़न तो यही है कि आपका पेपर कैसा आता है, एमसीक्यू फॉर्मेट आता है। एमसीक्यू फॉर्मेट यानी कि आपका पेपर जैसे आता है आपको वैसे पेपर की फीलिंग आ जाएगी, वैसे क्वेश्चंस जो ऑलरेडी पेपर में आए हुए हैं अगर आप उनको सॉल्व करेंगे तो कहीं ना कहीं क्या होगा, आपकी एमसीक्यू सॉल्व करने की जो एनालिटिकल पावर है, जो एनालिटिकल एबिलिटी है, वो कहीं ना कहीं क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। सेकेंड इंपॉर्टेंट रीज़न आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस क्यों सॉल्व करने हैं, तो वो रीज़न यही है कि जैसे मैंने आपको फर्स्ट पॉइंट में बोला कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या हैं आपके सिलेबस के, तो वो आपको कैसे पता चलेंगे। मैंने अपने वीडियो में सिलेबस जब मैंने डिस्कस किया था तो मैंने सिलेबस में से ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको कैसे बता दिए थे। उसका ओनली एंड ओनली रीज़न क्या था कि मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को अपने प्रिपरेशन के टाइम पर क्या किया था, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस किए थे तो उसमें से मुझे पता चल गया था कि ये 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 टॉपिक इस यूनिट में से ये टॉपिक बार बार पूछा जा रहा है, इस यूनिट में से ये टॉपिक बार बार पूछा जा रहा है। तो कहीं ना कहीं क्या होगा, सेकेंड इंपॉर्टेंट रीज़न यही है कि आपको वो रिपीटेडली आज टॉपिक्स पता चल जाएंगे, तो उससे क्या होगा, आपको कहीं ना कहीं ये चीज़ ध्यान रह जाएगी कि मुझे इन टॉपिक्स पे ज़्यादा फोकस करना है। And third and last and important reason previous year questions को सॉल्व करने का तो यही है क्योंकि आपके NET के एग्ज़ाम में कई बार ten twenty percent of the times क्या होता है, ऐसे भी क्वेश्चंस आते हैं जो आपके सिलेबस में नहीं मेंशन्ड है कहीं पे भी डायरेक्टली, लेकिन इनडायरेक्टली वो आपके सिलेबस से किसी ना किसी तरीके से रिलेटेड है, तो आपसे क्या कर लेते हैं, वो, वो भी टॉपिक्स वो भी क्वेश्चंस पूछ लेते हैं। तो अब ये टॉपिक्स ये क्वेश्चन जो आपके सिलेबस में ही नहीं है और फिर भी वो आपसे पूछते हैं, तो आपको कैसे पता चलेगा कि ये कौन से टॉपिक्स है? तो वो आपको कहाँ से पता चल सकता है, आपको बेसिकली पता चलेगा आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से। इसलिए मैंने लिखा है कि आप ट्राई कीजिए कि मैक्सिमम से मैक्सिमम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिए। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, आप पहले तो क्या कीजिए, सिक्स मंथ्स का अगर आप मेरे जैसे बना के चल रहे हैं कि मैं छः महीने में प्रिपेयर करूँगा, तो आप बेसिकली क्या कर सकते हैं, स्टार्टिंग के अच्छे से तीन महीने लगा के अच्छे से अपना सिलेबस पढ़ने में ध्यान दीजिए। टू टू थ्री मंथ्स आप अच्छे से अपना सेवेंटी थ्री मंथ्स में आप अपना आराम से seventy to eighty percent of the syllabus paper one and paper two दोनों का भी कवर कर सकते हैं। सो आप उसके बाद क्या करिए, आप थर्ड या तो फोर्थ मंथ से आप क्या कर सकते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। मेरी आपके लिए सजेशन रहेगी कि आप क्या कीजिए, थर्ड मंथ से, यानी जैसे मैंने अपनी प्रिपरेशन जनवरी फर्स्ट से शुरू की थी ट्वेंटी ट्वेंटी में, तो मैंने फर्स्ट मार्च आते ही तो मैंने क्या कर दिया था, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करना शुरू कर दिया था। ठीक है, नेक्स्ट एंड लास्ट चार धाम है हमारा attempt mock test. Mock test क्यों अटेम्प्ट करना ज़रूरी है? मॉक टेस्ट बेसिकली क्या होता है, आपको एग्ज़ाम की फीलिंग दिला देता है, आपको वो स्पीड दिलाएगा कि तीन घंटे में कैसे आपको 150 क्वेश्चंस कवर करने हैं, कैसे आपको तीन घंटे में पूरा पेपर सॉल्व करना है। तो कहीं ना कहीं क्या होगा, आपकी एनालिटिकल पावर बढ़ेगी, आपका टाइम मैनेजमेंट अच्छा हो जाएगा एंड कहीं ना कहीं आपको क्या होगा, एग्ज़ाम जैसी फीलिंग आ जाएगी। इसलिए आपको क्या करना है, मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करना है। तो अब मॉक टेस्ट क्या फर्स्ट वीक से ही करें हम लोग अटेम्प्ट? नहीं, आप मॉक टेस्ट क्या कर सकते हैं, अपने थ्री या फोर मंथ्स की, जब आप थर्ड या फोर्थ मंथ में पहुंच जाते हैं अपने प्रिपरेशन की, तब आप क्या कर सकते हैं, मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट करना शुरू कर सकते हैं। जैसे मेरे केस में मैंने क्या किया था, फर्स्ट थ्री मंथ्स मैंने क्या किया था, पढ़ा था, सिर्फ सिलेबस पढ़ा था एंड थर्ड मंथ से मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करना शुरू किया था। लेकिन मैंने मॉक टेस्ट कब से अटेम्प्ट करना शुरू किया था, मैंने अपने फोर्थ मंथ, यानी जब मैं अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी में मैं पहुंची, स्टार्ट किया मैंने अप्रैल मंथ को, तभी ही मैंने क्या किया था, हर वीक में एक दिन जब मैं रिवाइज़ करती थी तो रिवीजन के साथ साथ मैंने क्या टारगेट रखा था कि मैं क्या करूँगी, साथ ही साथ मैं मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट करूँगी। अब मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करूँगी तो हर वीक में मैं मॉक टेस्ट भी अटेम्प्ट करती थी। संडे को सिर्फ मैं एक दिन साइड करके रखती थी जिसमें मैं रिवीजन करती थी, साथ ही साथ मैं मॉक टेस्ट देती थी। Paper one and paper two दोनों का मिला के टोटल थ्री आवर्स का पेपर मैं अपने सामने रखती थी मोबाइल पे या आपके पास लैपटॉप हो जो भी, एंड उसके अकॉर्डिंग आप क्या कर सकते हो उसको सॉल्व करो, उसको देखो कि आपने कितने क्वेश्चन एंड में राइट किए, रॉन्ग किया है, क्या आप तीन घंटे में कवर कर पा रहे हैं कि नहीं। सो आपको वो सब चीज़ें उसमें से पता चल जाएंगी। अब नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछेंगे कि मैम हमें बताओ कि हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कहाँ से लेके आएँ, हम मॉक टेस्ट कहाँ से लेके आएँ, हम फिर से इनके लिए अलग से बुक्स या ऐप्स कुछ यूज़ करें क्या। सो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के लिए तो आपको कोई भी बुक परचेस करने की नीड नहीं है, because मैंने ऑलरेडी अपने Telegram Channel पे, जिसका नाम है Priyanka Net Classes, मेरा YouTube channel and Telegram channel दोनों का नाम सेम ही है, आप उसको जाके ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे ऑलरेडी मैंने आपको paper-1 जो सबके लिए कॉमन होता है उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस दे दिए हैं। ट्वेंटी ट्वेंटी से लेके टू थाउजेंड फोर तक के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस वहाँ पे ऑलरेडी दिए हुए हैं। paper-2 अगर आपका commerce है तो उसके भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ट्वेंटी ट्वेंटी से लेके टू थाउजेंड ट्वेल्व तक के वहाँ पे दिए हुए हैं। paper-2 अगर आपका मैनेजमेंट है तो भी ट्वेंटी ट्वेंटी से लेके टू थाउजेंड ट्वेल्व तक के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस वहाँ पे मैंने ऑलरेडी प्रोवाइड किए हुए हैं। और अगर paper-2 आपका इकोनॉमिक्स है तो भी मैंने उसके भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ट्वेंटी ट्वेंटी से लेके ट्वेंटी ट्वेल्व तक के वहाँ पे ऑलरेडी प्रोवाइड किए हुए हैं। तो आप क्या कर सकते हैं, आप सिंपली जाके फाइल सेक्शन में जाके उन प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को वहाँ से उस फाइल को डाउनलोड कर लीजिए एंड उसको ही क्या कर सकते हैं आप हर वीक अपने थर्ड या फोर्थ मंथ से उसको ही एज अ मॉक टेस्ट करके आप क्या कर सकते हैं, अटेम्प्ट कर सकते हैं। यानी बेसिकली आपको मॉक टेस्ट के लिए कुछ अलग से नहीं करना है, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को ही मॉक टेस्ट समझ लीजिए एंड उसी को अटेम्प्ट कर लीजिए। Because मैं मॉक टेस्ट ज़्यादा करके क्या करती थी, मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को ही as a mock test use करती थी, तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाते थे, मेरे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी सॉल्व हो जाते थे एंड मेरी मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस भी हो जाती थी। नेक्स्ट कमिंग टू, अब मॉक टेस्ट के लिए स-, सिर्फ क्या हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे रिलाई करें और कोई सोर्स नहीं है मॉक टेस्ट देने का, तो और एक और सोर्स है मॉक टेस्ट देने का, और वो सोर्स क्या है, आपको मेरे ही Telegram channel Priyanka Net Classes पे मैंने आपके साथ एक ऐप शेयर की हुई है एनटीए की, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की, जो एनटीए आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करती है NET का, उन्होंने ही एक ऐप बनाया है। आप उस ऐप को वहाँ से जाके, अ, वहाँ पे मैंने लिंक दिया हुआ है, तो आप वहाँ से जाके उस लिंक से उसको डाउनलोड कर दीजिए एनटीए की ऐप को, और उस ऐप पे आपको paper-1 and paper-2, paper-2 आपका जो भी है, इकोनॉमिक्स है, commerce है, मैनेजमेंट है, हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, जो भी जितने भी paper-2 हो सकते हैं NET के एग्ज़ाम के, आपको सबके मॉक टेस्ट ऑलरेडी एनटीए ने उस ऐप पे अवेलेबल करके दिए हैं। तो आप क्या कर सकते हैं, वहाँ से फ्रीली उस ऐप को डाउनलोड कीजिए एंड वहाँ से आप क्या करेंगे, मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकते हैं। सो बेसिकली ये थे वो चार धाम जो मैं पक्का विजिट करके गई थी और मैं उन चार चीज़ों के वजह से ही मेरा NET एंड JRF दोनों भी पहले ही अटेम्प्ट में क्रैक हुआ था, वो भी commerce सब्जेक्ट से, वो भी 99.55 PERCENTILE के साथ। सो अगर आप में से किसी को भी NET and JRF crack करना है तो आप इनमें से कोई भी चीज़ अगर नहीं कर रहे हैं या कोई भी चीज़ को छोड़ रहे हैं करना या नहीं ध्यान देते इतना, तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप इन चारों चीज़ों को अच्छे से फोकस कीजिए, because इनमें से एक भी चीज़ नहीं करेंगे आप तो आप अपना NET एंड JRF का सपना भूल जाइए। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारे त्रिदेव। अब चार धाम की यात्रा करनी है आपको, अगर NET एंड JRF चाहिए आपको तो कुछ हेल्पर्स भी लगेंगे। तो वो हेल्पर्स कौन है? हमारे त्रिदेव हैं। जैसे हमारे हिंदू रिलीजन में तीन गॉड हैं जिन जो हम बोलते हैं कि बस यही तीन सब कुछ है हमारे लिए, तो वैसे ही यहाँ पे भी क्या है आपकी NET JRF की प्रिपरेशन, क्योंकि मैंने पहले ही आपको बताया कि ऑलमोस्ट सिक्स मंथ्स लगते हैं NET JRF को प्रिपेयर करने के लिए। तो इस सिक्स मंथ्स के दौरान, क्योंकि ये लंबा पीरियड है बहुत, तो आपको क्या करना पड़ता है, कुछ चीज़ों की हेल्प लेनी पड़ेगी ताकि आप क्या हो, अच्छे से स्टडी कर पाए, छः मंथ्स आप अच्छे से पढ़ पाएँ। तो उसके लिए आपको ये त्रिदेवों की, ये हेल्पर्स की नीड पड़ेगी। सबसे पहला पहला त्रिदेव कौन है आपके लिए? डिटर्मिनेशन। आप जब भी अपनी प्रिपरेशन शुरू करें उससे पहले आप डिटरमाइन कर लीजिए, डिसाइड कर लीजिए कि आपको चाहिए क्या। जैसे मैंने अपनी प्रिपरेशन फर्स्ट जैन 2020 को शुरू की थी, लेकिन मैं ऑलमोस्ट दिसंबर से ही सोच चुकी थी कि मुझे क्या चाहिए, मुझे अपने क्या करना है, NET एंड JRF के प्रिपरेशन में पहले ही अटेम्प्ट में मुझे NET भी चाहिए और JRF भी चाहिए, दोनों मैं साथ में क्रैक करूँगी और वो भी पहले ही अटेम्प्ट में क्रैक करूँगी। ये मेरा डिटर्मिनेशन था, ये मेरा ड्रीम था। तो कहीं ना कहीं जब तक आप डिटरमाइन नहीं करेंगे, आप ड्रीम नहीं करेंगे, तो आप उस ड्रीम पर काम भी नहीं कर पाएंगे। सो, सबसे पहले पहला हेल्पर कौन है आपके लिए? डिटर्मिनेशन। आपको डिसाइड करना है कि आपको चाहिए क्या, आप आगे सिक्स मंथ्स में अपने लाइफ में क्या चाहते हैं, आप वो पहले तो डिसाइड कर लीजिए। सेकेंड चीज़ रहेगी आपकी स्ट्रैटेजी। स्ट्रैटेजी मैंने अपने लिए सिक्स मंथ्स की स्ट्रैटेजी बनाई थी। आप कितने मंथ स्टडी करते हैं वो आपके ऊपर है, बट कम से कम आपको सिक्स मंथ्स तो लगेंगे ही लगेंगे। सो, मेरी स्ट्रैटेजी क्या थी, मैंने सिक्स मंथ्स को ब्रेक कर लिया था। मैंने जैन फर्स्ट से शुरू किया था ट्वेंटी ट्वेंटी से, लेकिन मैंने दिसंबर में ही अपनी स्ट्रैटेजी बना ली थी। क्या स्ट्रैटेजी थी मेरी बेसिकली कि फर्स्ट थ्री मंथ्स में, जनवरी फरवरी मार्च, फर्स्ट थ्री मंथ्स में मैं क्या करूँगी, सिर्फ और सिर्फ सिलेबस कवर करने पे फोकस करूँगी, यानी ऑलमोस्ट मैं seventy to eighty percent syllabus complete कर लूँगी अपना फर्स्ट थ्री मंथ्स में। फिर दूसरी चीज़ मैंने क्या की थी, मैंने आपको जैसे पहले ही बताया कि मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करना शुरू कर दिया था। तो मैंने थर्ड मंथ में आके ही क्या करना शुरू कर दिया था, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करना शुरू कर दिया था डेली। एंड फोर्थ मंथ आते आते मैंने क्या कर दिया था, साथ ही साथ मैंने मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट करना शुरू कर दिया था। सो ऑटोमेटिकली क्या हो गया, मेरे सिक्स मंथ्स में मैंने चारों ही चीज़ों को, चारों ही दामों को अच्छे से क्या किया था, विजिट कर लिए था। तो ऑटोमेटिकली क्या हो गया, मेरे एग्ज़ाम आने से पहले मेरी प्रिपरेशन अच्छे से हो चुकी थी। एक और चीज़ आप अपने स्ट्रैटेजी में इंक्लूड कर सकते हैं जो मैंने भी की थी, वो स्ट्रैटेजी में क्या थी, स्वॉट एनालिसिस। स्वॉट में S W O T. तो ये स्वॉट है क्या? अगर आप commerce एंड मैनेजमेंट के स्टूडेंट हैं तो आपको अच्छे से ये चीज़ पता होगी, नहीं भी तो आप अभी समझ लीजिए। SWOT, S strength for, S stands for strength, W stands for weakness, O stands for opportunities and T stands for threats. तो पहले पहले तो आप फाइंड आउट कर लीजिए स्ट्रैटेजी बनाने के टाइम पे ही कि आपकी स्ट्रेंथ क्या है, आपकी वीकनेस क्या है। स्ट्रेंथ से मेरा मतलब क्या है, आपका क्या स्ट्रॉन्ग है, paper-1 स्ट्रॉन्ग है कि paper-2 स्ट्रॉन्ग है, या paper-1 वीक है कि paper-2 वीक है। तो पहले पहले तो आप प्रिपेयर करने से पहले ही, स्ट्रैटेजी बनाने के टाइम पे ही, प्लान करने के टाइम पे ही आप देख लीजिए कि आपकी स्ट्रेंथ क्या है, आपकी वीकनेस क्या है। जैसे मेरे केस में क्या था, मुझे पता था मेरा paper-2 जो कि commerce था तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग था, तो ऑटोमेटिकली क्या हो गया, मुझे ऐसा लगता था कि मुझे paper-1 पे थोड़ा फोकस करना है एंड बाकी तो मेरा paper-2 तो ईजिली हो जाएगा, और मेरे से paper-2 ईजिली हो भी जाता था। इवन दो paper-2 का सिलेबस हर एक का ज़्यादा होता है as compare to paper-1, but कहीं ना कहीं क्या होता है, आप मैनेज कर लोगे। कैसे मैनेज कर लोगे? क्योंकि आपको पता चल जाएगा कि आपकी स्ट्रेंथ क्या है, आपकी वीकनेस क्या है। सो आप देखिए, आप खुद से डिसाइड कीजिए कि आपका paper-1 स्ट्रॉन्ग जा रहा है कि paper-2 स्ट्रॉन्ग होता है, इन दोनों में से क्या स्ट्रॉन्ग है क्या वीक है, उसके हिसाब से आप कर, क्या करेंगे, अपनी स्ट्रैटेजी बनाएंगे। यानी आपको paper-1 को कितना टाइम देना है एक दिन में, paper-2 को कितना टाइम देना है, वो आप कैसे डिसाइड करेंगे, आप स्ट्रेंथ और वीकनेस के बेस पे डिसाइड करेंगे, ठीक है। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिएगा, आप कुछ कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं, सिर्फ paper-1 पढ़ते रहते हैं, कुछ कुछ स्टूडेंट्स सिर्फ paper-2 पढ़ते रहते हैं। तो ऐसी गलती बिल्कुल नहीं करनी है, आपको paper-1 एंड paper-2 दोनों भी साथ में पढ़ना है। इसलिए मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप paper-1 एंड paper-2 पे क्या कीजिए, स्वॉट एनालिसिस कीजिए। आप देखिए आपको वो टॉपिक्स आते हैं कि नहीं, आप सिलेबस उठाइए। मैंने अपने वीडियोस में डाला है Basics of NET exam की प्लेलिस्ट में मैंने paper-1 एंड paper-2 commerce का सिलेबस डाला हुआ है। सो आप उसको देख के चेक कीजिए कि आपका स्ट्रेंथ क्या है, आपकी वीकनेस क्या है, उसके अकॉर्डिंग ही अपना प्रिपरेशन का टाइम, हर दिन आप paper-1 एंड paper-2 को कितना टाइम देने वाले हैं वो आप अच्छे से डिसाइड कर लीजिए। नेक्स्ट चीज़ क्या रहेगी स्वॉट में, अपॉर्चुनिटीज़ और थ्रेट। अपॉर्चुनिटी क्या है, जैसे मेरे टाइम पे क्या हुआ था, जब मैंने लास्ट ईयर 2020 में एग्ज़ाम दिया था तो क्या हो गया था, एग्ज़ाम डिले हो गया था ड्यू टू कोविड। पहली बार ऐसा हुआ था कि एनटीए ने एग्ज़ाम डिले कर दिया था, वो भी ऑलमोस्ट 3-4 मंथ्स डिले हुआ था। जो जून में होने वाला था वो ऑलमोस्ट मेरा एग्ज़ाम अक्टूबर में हुआ था। सो कहीं ना कहीं मुझे क्या हो गया था, म-, मेरे लिए बहुत स्टूडेंट्स उसको क्या ले रहे थे, एज अ थ्रेट ले रहे थे, लेकिन मैंने उसको एज अ अपॉर्चुनिटी लिया था। मैंने क्या किया था, वो 3-4 मंथ्स जो मुझे एक्स्ट्रा मिले प्रिपरेशन के लिए, तो मैंने क्या किया था, उन 3-4 मंथ्स में उल्टा अपना paper-1 एंड paper-2 और भी स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश की थी। मैं ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करती थी, ज़्यादा से ज़्यादा रिविजन पे फोकस करने लगी थी, क्योंकि ऑलरेडी मैं 3-4 महीनों में अपना पोर्शन कवर अप कर चुकी थी। तो मैं रिवीजन ज़्यादा करने लगी थी, मॉक टेस्ट ज़्यादा देने लगी थी, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ज़्यादा करने लगी थी। एंड अगर आप 2021 में एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आपके लिए ये भी मेरे हिसाब से तो एक अपॉर्चुनिटी ही है कि आपको क्या मिला है, एक्स्ट्रा टाइम मिला है, क्योंकि ऑलमोस्ट अभी जून एंड होने पे है, लेकिन अभी तक आपका एग्ज़ाम कब होगा ये हमें अभी तक भी नहीं पता है। सो कहीं ना कहीं आप उसको एज एन अपॉर्चुनिटी लीजिए और जहाँ जहाँ पे आप कम कर रहे हैं या जहाँ जहाँ पे लगता है कि आपको इम्प्रूव करने की नीड है, उन चीज़ों को आप क्या कीजिए, अपने इम्प्रूव कीजिए। या आपको लगता है कि आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से हो चुकी है, आपने सब कुछ अच्छे से कर लिया है, चारों धामों को अच्छे से विजिट कर लिया है, तो आप क्या कर सकते हैं, उन्हीं चीज़ों पे फिर से फोकस करना शुरू कीजिए। यानी आप फिर से ज़्यादा से ज़्यादा रिविजन कीजिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाइए, ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट दीजिए। तो मैंने लास्ट के थ्री फोर मंथ्स जो मुझे एक्स्ट्रा मिले थे मेरे प्रिपरेशन के टाइम पे, मैंने उसमें क्या किया था, मैंने रिविजन की फ्रीक्वेंसी बढ़ा दी थी। मैं एक हफ्ते में दो बार रिवीजन करने लगी थी, साथ ही साथ मैं मॉक टेस्ट भी एक हफ्ते में दो बार देने लगी थी। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो मैं वैसे भी हर दिन सॉल्व करने लगी थी। तो ऑटोमेटिकली क्या हो गया, मैंने अपनी प्रिपरेशन को और अच्छे से बढ़ाया। जो मुझे इंक्रीज्ड टाइम मिला, जो दो चार महीने मुझे ज़्यादा मिले, मैंने उसको एज एन अपॉर्चुनिटी अपने NET एंड JRF के लिए यूज़ किया। अब थ्रेट, ये अगर अपॉर्चुनिटी है कि आपका एग्ज़ाम डिले हुआ है तो ये सबसे बड़ा थ्रेट भी है। थ्रेट क्यों है? क्योंकि बहुत स्टूडेंट्स आप में से क्या हो जाते हैं, लेज़ी हो जाते हैं, सुस्त हो जाते हैं, प्रोकास्टिनेट करने लगते हैं। प्रोकास्टिनेट यानी हाँ कल करेंगे ना, बाद में करेंगे ना, ऐसे करके चीज़ों को टालने लगते हैं। अल्लाह पता नहीं एग्ज़ाम ही कभी है। मैंने ऐसे बहुत स्टूडेंट्स अपने टाइम पे ही देखे थे जो ऐसा कर रहे थे कि यार उन्होंने स्टार्टिंग से शायद तो अच्छे से पढ़ रहे थे, लेकिन कहीं ना कहीं एग्ज़ाम डिले हुआ तो उनकी कैसे हो गई, उनकी प्रिपरेशन थोड़ी हॉल्ट पे आ गई, वो थोड़ा प्रोकास्टिनेट करने लगे, हाँ ठीक है ना यार, पहले एग्ज़ाम डेट अनाउंस हो जाए फिर करेंगे। या बहुत सारे स्टूडेंट्स स्टार्टिंग में ही ऐसा कर लेते हैं कि पहले एग्ज़ाम का फॉर्म तो बढ़े फिर हम प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे। ये सब गलतियाँ आपको नहीं करनी है, ये सब सबसे बड़ा थ्रेट है। आपको इन चीज़ों पे टाइम वेस्ट नहीं करना है। आपको जब भी एग्ज़ाम देना है, आप फर्स्ट टाइम एग्ज़ाम दे रहे हो, आप आप कौन से भी टाइम का अटैम्प्ट दे रहे हो, आपको छः महीने पहले से पढ़ना शुरू कर लेना चाहिए। और सेकेंड चीज़, अगर आपका एग्ज़ाम, जैसे अगर आप ट्वेंटी ट्वेंटी वन में एग्ज़ाम दे रहे हो, वो NET का हो या सेट का हो, तो आप ये चीज़ ध्यान रख के चलिए कि क्योंकि आपके पास भी क्या है, आपका भी एग्ज़ाम डिले हुआ है, जो जून में होने वाला था वो अभी तक हुआ नहीं है, मई में जो होने वाला था बेसिकली आपका एग्ज़ाम वो मई में हुआ नहीं है। तो आप क्या कर सकते हैं, आप अपनी प्रिपरेशन में कोई भी कमी नहीं लाइए, उल्टा अपनी प्रिपरेशन को और बढ़ाइए। सो ये बात थी स्ट्रैटेजी की। एंड स्ट्रैटेजी में एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपके paper-1 में मैथ्स करके एक यूनिट है आपकी मैथमेटिकल रीजनिंग, और साथ ही साथ आपको एक और यूनिट है डी आई और आर सी। ये तीन यूनिट्स हैं जो आपको क्या करती हैं, प्रैक्टिस की डिमांड करती हैं। सो, इसके लिए मेरी एक स्ट्रैटेजी अलग से क्या रही थी कि मैं क्या करती थी, डेली मैंने स्टार्टिंग के एक दो महीने में ही अपना पूरा का पूरा मैथ्स का पोर्शन कवर कर लिया था। मैंने उसके लिए अलग से बुक बनाया था जिसमें मैंने सम सॉल्व कर लिए थे। तो आप क्या कर सकते हो, आप भी वैसे करके क्या कर सकते हो, बाद में आने वाले मंथ्स में से वो उन सम्स को देखते जाएंगे तो ऑटोमेटिकली आपकी मैथ्स की रिवीजन अच्छे से हो जाएगी। एंड डी आई और आर सी के लिए भी मैंने क्या किया था, डेली रिवीजन करती थी मैं। कैसे, मैं हर दिन एक डी आई सॉल्व करती थी, हर दिन एक आर सी सॉल्व करती थी। डी आई कैसे सॉल्व करना है, आर सी कैसे सॉल्व करना है, वो भी मैं आपको उसकी भी टिप्स और ट्रिक्स आने वाले कुछ एक दो वीडियोस में इसी चैनल पे मैं डालने वाली हूँ। सो आप प्लीज़ सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आपको पता चले कि मैंने उनको कैसे अप्रोच किया था। या मैथमेटिकल रीजनिंग को भी मैं डिटेल में बताऊँगी कि कैसे स्टडी करिए, सो that अगर आपका मैथ्स वीक भी है तो भी आप मैथ्स को भी इजीली अटैम्प्ट कर पाएँ और डी आई को भी इजीली अटैम्प्ट कर पाएँ। सो अगर आप में से किसी को वो स्ट्रैटेजी जाननी है डिटेल में, सो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं दो चार वीडियोज़ वो डालने वाली हूँ आने वाले वीडियोज़ में, सो आप उनको पक्का देखिएगा। बट टाइम बीइंग के लिए शॉर्ट में अगर मैं आपको बोलूँ तो आप क्या कर लीजिए, आप मैथ्स, डी आई और आर सी तीनों चीज़ हर दिन सॉल्व कीजिए। जैसे मैं सुबह को चार बजे उठ के पढ़ती थी तो मैं क्या करती थी, उठने से मेरी पहली चीज़ होती थी कि मैं क्या कर लेती थी, आधे पौने घंटे में मैथ्स कर लेती थी, फिर एक डी आई सॉल्व करती थी, एक आर सी सॉल्व करती थी। अब ये डी आई और आर सी मिलेंगे कहाँ से, मैंने आपको ऑलरेडी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का फाइल बता दिया है, Telegram Channel पे अवेलेबल है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में इतने सारे डी आई आए हुए हैं, इतने सारे आर सी आए हुए हैं, आप उनको ही अटेम्प्ट कर लीजिए, ऑटोमेटिकली आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। या साथ ही साथ आपको मैंने मॉक टेस्ट की जो ऐप बताई थी, एन टी ए की, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की जो ऐप है, उसमें भी मॉक टेस्ट में आपको डी आई और आर सी दिए हुए हैं, तो आप पूरी मॉक टेस्ट डेली अटेम्प्ट ना करके आप उसमें से क्या कर सकते हैं, डी आई और आर सी को भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। सो आपकी विश है, आप कहाँ से भी अटेम्प्ट कीजिए, बट आप डेली आदत डालिए कि आपको डी आई और आर सी अटेम्प्ट करने हैं। अगर आप डेली नहीं कर पाते हैं तो एक दिन छोड़ के एक दिन का टारगेट रखिए, लेकिन आपको वो चीज़ करनी ज़रूर है, because वो यूनिट्स ऐसी हैं paper-1 की जो आपको प्रैक्टिस के बिना नहीं आएंगी अच्छे से। नेक्स्ट एंड लास्ट त्रिदेव है हमारा कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी यानी कोई चीज़ को कंटिन्यूसली फोकस्ड वे में करते रहना। जैसे मैंने अपनी प्रिपरेशन सिक्स मंथ्स की सोची थी तो सिक्स मंथ्स के जगह पे वो almost eight to nine months की मेरी प्रिपरेशन, नाइन मंथ्स की प्रिपरेशन हो गई थी। तो कहीं ना कहीं वो नाइन मंथ्स की प्रिपरेशन में आपको क्या रखनी है, कंसिस्टेंसी रखनी है। कंसिस्टेंसी यानी अगर सपोज आप एक दिन में से पाँच घंटे पढ़ पाते हो तो पाँच घंटे ही सही, लेकिन आप पढ़िए ज़रूर। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आज आप एक घंटा पढ़ते हैं, कल आप चार घंटे पढ़ रहे हैं, फिर तीसरे दिन आप पढ़ ही नहीं रहे हैं, चौथे दिन फिर आप दो घंटे पढ़ रहे हैं। ऐसे अगर आप पढ़ रहे हैं, आपने कोई स्ट्रैटेजी नहीं बनाई है, कुछ अच्छे से आप पढ़ नहीं रहे हैं, तो my dear friend आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि आपका NET and JRF crack नहीं होने वाला है, ये मैं आपको आज ही बोल दे रही हूँ। क्यों? क्योंकि आप अच्छे से कंसिस्टेंट नहीं हैं अपने प्रिपरेशन में। हर एक एग्ज़ाम की कुछ नीड होती है, हर एक चीज़ कुछ डिमांड करती है। अगर आपको NET एंड JRF का सपना सच करना है अपना, तो उसके लिए कुछ मेहनत भी करनी पड़ेगी, कुछ हार्डवर्क भी करना पड़ेगा। और वो हार्डवर्क बेसिकली क्या है कि आप कंसिस्टेंट रहिए। अगर आपके पास जितना भी टाइम है, किसी के पास एट आवर्स होंगे, किसी के पास टेन आवर्स होंगे एक दिन में, किसी के पास सिक्स आवर्स होंगे, किसी के पास फोर आवर्स होंगे। डजेंट मैटर आपके पास कितना टाइम है एक दिन में, लेकिन आप क्या कीजिए, एक फ़िक्स टाइम रखिए कि मैं कम से कम तो दिन में, सपोज़ मेरे केस में जैसे था कि मैं सेवन टू एट आवर्स पढ़ती ही थी हर दिन में, तो आपको भी डिसाइड करके रखना है कि मिनिमम आप कितना पढ़ेंगे एक दिन में, आप कितना टाइम दे सकते हैं अपने शेड्यूल के अकॉर्डिंग, लेकिन आप उतना टाइम दीजिए ही दीजिए। Because अगर आप लोग ऐसे करेंगे कि आज एक घंटा पढ़ रहे हैं, कल चार घंटे, फिर परसों पढ़ाई नहीं, फिर उसके बाद आप दो घंटा पढ़ रहे हैं, तो ऐसे करके अगर आप पढ़ने वाले हैं तो आपकी पढ़ाई नहीं होने वाली है, आपका NET एंड JRF का सपना क्रैक नहीं होने वाला है। इसलिए मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप कंसिस्टेंसी बनाए रखिए। भले आप हर दिन में सिर्फ चार घंटे पढ़िए, लेकिन आप इंश्योर कीजिए, पक्का कीजिए कि आप हर दिन चार चार घंटे पढ़ते हैं अच्छे से। फिर उन चार घंटों में आप और कोई चीज़ नहीं करेंगे, आपको ये चीज़ को पक्का कर लेना है, ठीक है। और कंसिस्टेंसी का मेन अगर मैं आपको एग्जांपल दिखाना हो, आपको टेस्ट करना हो कि आप कंसिस्टेंट है कि नहीं, तो पहला पहला तो आप क्या कर सकते हैं, खुद से पूछ के देखिए कि मैं कंसिस्टेंटली पढ़ रहा हूँ, मैं हर दिन इस चीज़ को टाइम दे रहा हूँ, जो मेरा सपना है मैं उसको टाइम दे रहा हूँ क्या। सेकेंड चीज़ आप क्या कर सकते हैं, मैं अपना ही एग्जांपल दे देती हूँ। मैंने इस चैनल पे टीचिंग एप्टीट्यूड पढ़ाना शुरू कर दिया है, ऑलमोस्ट मैं इलेवन लेक्चर्स में अपलोड कर चुकी हूँ, बट वहाँ पे भी मैं कंसिस्टेंसी नहीं देख रही हूँ। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ने क्या किया है, फर्स्ट के दो चार लेक्चर्स देख लिए हैं, उसके बाद वो लेक्चर्स ही नहीं देख रहे हैं। इसका मतलब क्या है, उन्होंने सब्सक्राइब भी कर लिया है लेकिन फिर भी वो लेक्चर्स को इग्नोर कर रहे हैं, यानी वो लोग अपने प्रैक्टिस में, अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन में कंसिस्टेंट नहीं है, ये उससे प्रूव होता है। सो, अगर आपको ये चीज़ का अगर आप ध्यान नहीं देंगे कंसिस्टेंसी का, सो, भले आपको ये चीज़ थोड़ी हार्श लगेगी, बट ट्रुथ तो यही है कि आपका एग्ज़ाम क्रैक नहीं होने वाला है। इसलिए आपको जितना जल्दी ये चीज़ समझ में आएगी उतना जल्दी आप क्या करेंगे, अच्छे से लग जाएंगे अपनी प्रिपरेशन में। इसलिए मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट रहेगी कि इन तीनों त्रिदेवों का ध्यान रखें, डिटरमाइन कीजिए क्या चाहिए, स्ट्रैटेजी बनाइए उसके अकॉर्डिंग एंड कंसिस्टेंसी मेंटेन कीजिए। अब मैंने अपना केस का एग्जाम्पल क्यों दिया, क्योंकि मैंने कैसे किया था मैंने आपको वो बताया। अब आप उसको अपने वे में, आप अपने अकॉर्डिंग उसको क्या कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं। मैंने जो स्ट्रैटेजी बनाई ज़रूरी नहीं आप सेम स्ट्रैटेजी फॉलो करें, या मैंने जो डिटरमाइन किया ज़रूरी नहीं आप वो सेम डिटरमाइन कर लें। आपकी जो भी स्ट्रैटेजी हो आप अपने अकॉर्डिंग, अपनी सराउंडिंग्स, अपने टाइम के अकॉर्डिंग उसको फॉलो कीजिए, उसको बनाइए एंड उसको फॉलो कीजिए। सो, यही था इस वीडियो में। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आने वाले वीडियोस में मैं पक्का आपके लिए मैथ्स की स्ट्रैटेजी क्या है, डीआई कैसे सॉल्व करना होता है, आरसी कैसे सॉल्व करना होता है, वो सब मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ। साथ ही साथ टीचिंग एप्टीट्यूड के इसी आ, चैनल पे मैं टीचिंग एप्टीट्यूड ऑलरेडी शुरू कर चुकी हूँ, 11 लेक्चर्स अपलोड हो चुके हैं। साथ ही साथ मैं अब आने वाले लेक्चर्स में रिसर्च भी स्टार्ट करने वाली हूँ। आने वाले वीडियोस में, एक दो वीडियोस में आपको रिसर्च की भी पूरी की पूरी यूनिट मैं कराने वाली हूँ। सो आप इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए सो that मैं आपको रेगुलरली एकदम क्वालिटी वीडियोस, एकदम क्वालिटी कंटेंट आपको आपके NET एंड JRF की प्रिपरेशन के लिए दे सकूँ। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एंड प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, आप कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी प्रिपरेशन की जर्नी कैसी लगी, आपको इसमें से हेल्प हुआ कि नहीं, आपको अपनी मिस्टेक्स पता चली कि नहीं, आप ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइए एंड शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, because ज्ञान बांटने से ही बढ़ता है। आप जितने लोगों तक शेयर करेंगे आप, आपका भी नॉलेज उतना ही बढ़ेगा। एंड लास्ट एंड फाइनल, आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, because आप जब तक सब्सक्राइब नहीं करेंगे, मैं हर दिन में दो-दो वीडियोस डालती हूँ तो आपको वो दोनों वीडियोस नहीं मिलेंगे। और मेरे वीडियोस रेगुलर रहते हैं, सीक्वेंशियल वे में रहते हैं, ऑर्डर में रहते हैं, एक दूसरे से इंटरलिंक्ड रहते हैं। तो अगर आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो आप बहुत कुछ मिस कर जाएंगे अपनी प्रिपरेशन में। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.